आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं हूं rishav prasad, aapki manzil के सफ़र में आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम जो अपने एमसीक्यूज़ के आ, जो हमारा ये पूरा सेशन चल रहा है इसमें हम आपसे फिर से मिल रहे हैं। आज हम देखेंगे human settlement के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके बोर्ड में आ सकते हैं या बन सकते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें aapki manzil. तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है, what is the basic unit of settlement. तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो आपका क्वेश्चन है, सेटलमेंट आपका चैप्टर है human settlement, तो इसका बेसिक यूनिट क्या है किसी भी सेटलमेंट का? चलिए जल्दी से बताइए, बेसिक यूनिट क्या होना चाहिए एक सेटलमेंट का? क्या सिटी होना चाहिए, क्या शहर होना चाहिए कोई सेटलमेंट का? जी नहीं। टाउन होना चाहिए कोई सेटलमेंट का? नहीं। क्या पीपल होना चाहिए कोई बेसिक यूनिट? नहीं। हाउस, घर होना चाहिए एक सेटलमेंट का बेसिक यूनिट। अगर घर है तो ही सेटलमेंट होंगे। इस वजह से सेटलमेंट के लिए घर जो है आपके बेसिक यूनिट है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Urbanisation is express in term. Urbanisation जो है इसको आप किस टर्म से एक्सप्रेस कर सकते हैं? क्या एब्सोल्यूट नंबर से कर सकते हैं, रेशियो से कर सकते हैं, परसेंटेज से कर सकते हैं, या नन ऑफ this above कर सकते हैं? तो अर्बनाइजेशन को आप दिखाते कैसे हैं कि आ, जैसे आप मान लीजिए दिल्ली में कितने परसेंट अर्बनाइजेशन है, तो आप किससे दिखाते हैं? परसेंट से दिखाते हैं। याद रखिएगा, किस चीज से दिखाते हैं? परसेंट से अर्बनाइज को डिनोट किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद है towns are classified on the basis of evolution as. तो टाउन्स को डिवाइड किया गया है, क्लासिफाई किया गया है किस बेसिस में? एंशिएंट टाउन में, मॉडर्न टाउन में, या मिडिवल टाउन में, या ऑल ऑफ the above? किस में बांटा गया बताइए? टाउन्स को सिर्फ क्या एंशिएंट में बांटा गया है, मॉडर्न में बांटा गया है, या मिडिवल बीच वाला पार्ट में बांटा गया है? तो तीनों में ही बांटा गया है। आप अगर चैप्टर को डीप देखते हैं या मेरे वीडियो को देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि टाउन्स जो है उनको क्लासीफाई किया गया है एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न में। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ the above. ठीक है, थर्ड चौथे अपने क्वेश्चन को देखते हैं, the population size of metropolitan city. तो एक पॉपुलेशन साइज जो होता है मेट्रोपॉलिटन सिटी का वो कितना होता है? मेट्रोपॉलिटन, ध्यान रखिएगा इस तरह चीजों को। क्या पूछा है? मेट्रोपॉलिटन। तो मेट्रोपॉलिटन का जो सिटी का साइज होता है ये मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं, ये आपका होता है वन टू फाइव मिलियन, यानी कि दस लाख से पचास लाख तक। वन मिलियन का मतलब कितना होता है? टेन लाख। तो टेन लाख से फिफ्टी लाख के अंदर होना चाहिए एक मेट्रोपॉलिटन सिटी का पॉपुलेशन। समझे आप? जी हाँ। बाकी जो है less than one million, more than, इसको हम मैं आगे आपको समझा रहा हूं। ठीक है, उसका देख लेते हैं the population size of mega city. Mega city का पॉपुलेशन साइज कितना होना चाहिए? जैसे दिल्ली, मुंबई, ये सारी की मेगा सिटी है ये, तो इनके पॉपुलेशन कितने होने चाहिए? तो इनके पॉपुलेशन होना चाहिए मोर देन फाइव मिलियन। आपने देख लिया कि मेट्रोपॉलिटन सिटी होने के लिए वो वन से फाइव मिलियन चाहिए, लेकिन मेगा सिटी होने के लिए उसे मोर देन फाइव मिलियन से ज्यादा होना पड़ेगा, तो ही वो मेगा सिटी में आएगा। ध्यान रखिएगा इसको, मेगा सिटी और मेट्रोपॉलिटन सिटी में। ठीक है, The type of settlement is locally known as asset settlement, जिसका लोकली नाम है, आपके बुक में दिया हुआ एनसीईआरटी के, पारा, पानी, नागल या धानी। किस सेटलमेंट को ऐसा नाम से जाना जाता है? क्लस्टर सेटलमेंट को, मतलब जो एक साथ है, सेमी क्लस्टर को, डिस्पर्स जो दूर दूर है उसको, या हैमलेटेड को, किसको बोला जाता है? कमेंट करिए जल्दी से। जी हाँ, बिल्कुल सही, हैमलेटेड सेटलमेंट को क्या कहा जाता है? पारा, पानी, नागल या धानी के नाम से भी जाना जाता है। आप अगर थॉरोली रीड करते हैं एनसीईआरटी के इस बुक को या मेरे वीडियोस को देखते हैं तो आपको ये सारे कंसेप्ट जो है आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो इस बार जो आपका बोर्ड का एग्जाम हो रहा है इसमें स्मार्ट वर्क बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से मैं जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज उनको करवा रहा हूँ। कारण यही है कि आप बड़े क्वेश्चनों को तो लिख लेते हैं, लेकिन एमसीक्यूज में आपके अच्छे खासे मार्क्स, अगर पंद्रह जो एमसीक्यूज आने वाले हैं इसमें अगर आप गलती कर देते हैं फाइव या सिक्स तो बहुत आपके नंबर कम जाएंगे और नाइन्टी फाइव अबव पाने का जो हमारा सपना है ये पूरा नहीं हो पाएगा। तो इसे पाने के लिए आपको जितने भी एमसीक्यूज उसमें पकड़ को आपको अच्छी बनानी पड़ेगी, और इसलिए मैं आपके साथ हूँ और जितने भी एमसीक्यूज बनते हैं मैं उन्हें क्लियर कराते चलूंगा, ठीक है। उसके बाद जो सात नंबर हमारा देखते हैं, what is the percentage of urban population in India according to two thousand eleven census. आपका टू थाउजेंड इलेवन का सेंसस का पूरा चार्ट दिया हुआ है एनसीईआरटी के बुक में, उसमें पूछा गया कि अर्बन पॉपुलेशन कितना है according to two thousand eleven census, ठीक है। जिन लोगों ने कुछ पुराना बुक लिया है उनको ध्यान से देख लीजिएगा, उसमें टू थाउजेंड वन का भी सेंसस हो सकता है, तो अपने बुक को ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन को देखिएगा कि पूछ क्या रहा है, इलेवन या वन, इलेवन ही पूछेगा, लेकिन कुछ कुछ लोग जो पुराना बुक यूज कर रहे हैं उनको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसे ध्यान से देख लीजिए। तो इलेवन के अनुसार जो हमारा पॉपुलेशन साइज था अर्बन पॉपुलेशन, वो thirty one point one six था। कितना था? Thirty one point one six, ठीक है। और ये बाकी जो है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट, इसे मैं क्लियर करा दे रहा हूँ। आपका नाइनटीन एटी वन में आपका ट्वेंटी थर्ड तेईस परसेंट पॉपुलेशन अर्बन था। फिर आपका नाइनटीन नाइनटी वन में छब्बीस परसेंट पॉपुलेशन, तीन परसेंट पॉपुलेशन बढ़ा अर्बनाइजेशन में। फिर आपका टू थाउजेंड वन में जो हुआ उसमें अट्ठाईस परसेंट और थोड़ा अच्छा में देखने को मिला, और उसके बाद जाके जो हम टू थाउजेंड इलेवन में देखे इसमें थर्टी वन पॉइंट वन सिक्स है, ठीक है। और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन जो सामने आने वाला है उसमें अब देखिए क्या जो हम आ चुका है, मतलब उसमें हम देख लेते हैं कि कैसा होगा, ठीक है। आपको नेक्स्ट ईयर तक मिल ही जाएगा इसका डाटा भी। Which one of the following is the functional classification of urban settlement? तो कौन सा फंक्शनल क्लासिफिकेशन है अर्बन सेटलमेंट का? अर्बन सेटलमेंट को इन तीनों में से किस में बांटा गया है? या एडमिनिस्ट्रेटिव सेटलमेंट में बांटा जाता है, या इंडस्ट्रियल में बांटा जाता है, या माइनिंग टाउन में बांटा जाता है? तो किसी भी अर्बन सेटलमेंट को इन तीनों में बांटा जा सकता है, या तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव होगा, या इंडस्ट्रियल होगा, या माइनिंग टाउन हो सकता है, या ट्रांसपोर्ट का टाउन हो सकता है, या एडुकेशनल टाउन हो सकता है। तो इन सारों में कुछ भी हो सकता है। तो ये तीनों भी इन कैटेगरी का क्लासिफिकेशन का फंक्शनल क्लासिफिकेशन के अंदर ही आता है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव, इंडस्ट्रियल और माइनिंग टाउन तीनों में ही बांटा गया, तो ऑल ऑफ the above होगा, आंसर नंबर डी। समझे ना आप? कोई अगर दिक्कत हो रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें।
Which one of the following is a garrison town. Garrison town का मतलब क्या होता है, जल्दी से बताइए मुझे। गैरिसन टाउन का मतलब क्या होता है? तो ऐसे टाउन जहां पे ट्रुप्स को रखे जाते हैं, आर्मीज को रखे जाते हैं, उन्हें हम गैरिसन टाउन बोलते हैं। तो इनमें से बता दीजिए कि कौन सा गैरिसन टाउन है, आगरा, झांसी, कोलकाता या वाराणसी। कौन सा है गैरिसन टाउन? अगर आप बुक को पढ़े होंगे तो बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, या आपने मेरे वीडियो को देखा होगा तो भी ना होगा। तो आगरा जो है ये क्या है आपका गैरिसन टाउन, इसमें ट्रुप्स को डिप्लॉय किया गया है, रखा गया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं which of the following is a mega city. इन चारों में से, उसमें से दो ही नाम दिया गया है और दो दिया हुआ है, देख लेते हैं क्या है। तो इन इनमें से कौन सा है मेगा सिटी है? मुंबई या बैंगलोर, कौन सा मेगा सिटी है? बोथ वन एंड टू, क्या दोनों ही है मेगा सिटी, या नन ऑफ the above है, या इनमें से कोई नहीं? तो मेगा सिटी का क्या क्राइटेरिया होता है? जहां का पॉपुलेशन फाइव मिलियन से ज्यादा हो उसको मेगा सिटी हम बोलते हैं, मोर देन फाइव मिलियन। तो मुंबई और बैंगलोर आपका दोनों ही क्या है, फाइव मिलियन से ज्यादा है, तो इसका आंसर होगा बोथ वन एंड टू, ये दोनों ही क्या है, मेगा सिटीज हैं, ठीक है। कोई दिक्कत जी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the population size of class one town और सिटी। इसका भी चार्ट दिया हुआ है आपको, class one town, class two town, class three town. तो क्लास वन टाउन का सिटी का जो साइज होना चाहिए पॉपुलेशन का, वो कितना होना चाहिए। ये छोटे छोटे क्वेश्चन जो है अंदर से पूछे जाते हैं, जैसे कि आप कंफ्यूज हो जाए, इनका आंसर गलत करें, इस वजह से हमें अच्छे से देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो कितने होने चाहिए population size? More than one lakh. One lakh से जिस सिटी का पॉपुलेशन या टाउन का ज्यादा होता है वो क्लास वन टाउन में आते हैं, ठीक है। तो लगभग उसका ये बाकी तीनों जो डाटा है इसको भी हम देख लेते हैं। क्लास टू टाउन में कितना होता है? फिफ्टी थाउजेंड से ninety nine thousand nine hundred ninety nine तक क्लास टू सिटीज में पॉपुलेशन इतने होते हैं। क्लास थ्री सिटीज में होते हैं twenty thousand to forty nine thousand और क्लास फोर सिटीज में होते हैं ten thousand to twenty thousand. चारों को मैंने आपको बता दिया, कोई कंफ्यूजन जी नहीं। आगे देखते हैं, what is the number of city in class one city. तो क्लास वन सिटी में हमने देख लिया जिसका पॉपुलेशन मोर देन वन होना चाहिए, वन लाख। तो इसमें कितने परसेंटेज है या नंबर कितने हैं सिटीज के, इन्हें हमें देखना बहुत जरूरी है। तो इसके जो नंबर है आपके फोर हंड्रेड सिक्सटी एट है, कितना है? फोर हंड्रेड सिक्सटी एट, ठीक है। इसे ध्यान से देख लीजिएगा कितना है, four hundred sixty eight, answer B. What is the percentage of total urban population in class one city. जो फोर हंड्रेड सिक्सटी एट है ये कितना परसेंटेज है टोटल? ये लगभग आपका सिक्सटी परसेंट है। कितना है? Sixty percent of the total population वहां पे जितने हैं उनके हैं, ठीक है। Which of the following town is not located in the river bank. ये जो चार टाउन के नाम दिए हैं इनमें से कौन से ऐसे हैं जो आपके रिवर बैंक में, मतलब रिवर के किनारे नहीं पड़ते हैं? आगरा, भोपाल, पटना या कोलकाता। आगरा तो आपको पता ही है यमुना के पार में है, तो इस तरीके से हमको आंसर तक पहुंचना होगा, देखना होगा। आगरा, यमुना तो ये तो होगा ही नहीं, बिल्कुल नहीं। उसका जाता है पटना, ये भी नहीं क्योंकि ये गंगा के किनारे है तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद कोलकाता जाता है, ये भी गंगा के किनारे है तो ये भी नहीं होगा। चौथा जो आपका आता है ये है आपका भोपाल। भोपाल जो आंसर है ये किसी भी रिवर के आ, बैंक में नहीं बसा है, ठीक है, तो भोपाल इसका आंसर राइट आंसर होगा। Which one of the following is a medieval town, तो इनमें से जो, जो हमने बांटा एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न, इनमें से कौन सा जो है मिडिवल टाउन नहीं है? आगरा, वाराणसी, जमशेदपुर या चंडीगढ़। वाराणसी जो है ये तो हमारा एंशिएंट टाउन है, चंडीगढ़ भी हमारा क्या हो जाता है, ये मॉडर्न टाउन में हो जाता है, जमशेदपुर भी हमारा मॉडर्न टाउन की तरफ ही आता है, लेकिन आगरा जो है ये हमारा क्या है, मिडिवल टाउन है, ठीक है। सिक्सटीन नंबर अपने क्वेश्चन को देखते हैं। Which one of the following is not a part of the definition of the town as per the census of India. तो दो हज़ार ग्यारह का जो सेंसस हुआ, इनमें से इन चारों में से कौन सा ऐसा डेफिनेशन है जो उसे फुलफिल नहीं करता? तो चारों डेफिनेशन को देखते हैं। Population density of four hundred square per kilometre, तो पर किलोमीटर में चार सौ आदमी रहना चाहिए किसी भी टाउन में, तो ये सही है बिल्कुल। पर प्रेजेंस ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज, कॉर्पोरेशन होना चाहिए, टाउन में तो म्यूनिसिपैलिटी होंगे ही, कॉर्पोरेशन, तो ये भी हो गया। More than seventy five percent of population engage in the primary sector, कि टाउन के की सेवेंटी फाइव परसेंट पीपल जो होते हैं वो क्या प्राइमरी सेक्टर में एंगेज होते हैं, ये सही है? जी नहीं, तो ये आंसर बिल्कुल होगा, क्योंकि सेवेंटी फाइव परसेंट अगर कोई भी पॉपुलेशन अगर एंगेज है प्राइमरी एक्टिविटी में तो वो रूरल पॉपुलेशन अपने आप आ जाएगा, तो टाउन पॉपुलेशन होगा ही नहीं, क्योंकि टाउन के लोग तो सेकेंडरी या टर्सरी एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते हैं। और नौ चौथा देख लेते हैं, population size is more than five thousand percent, तो ये भी फुलफिल करता है डेफिनेशन को टाउन का, तो ये सी नंबर जो ये फुलफिल नहीं करता है। तो which one of the following environment does one expect the presence of disperse settlement, तो कौन ऐसा एक्सपेक्ट कर सकता है कि इन चारों में से वहां पे डिस्पर्स सेटलमेंट होगा? क्या एलुवियल प्लेन्स ऑफ गंगा में डिस्पर्स सेटलमेंट होंगे? नहीं, यहाँ तो बहुत क्राउडेड लोग होते हैं, बहुत लोग होते हैं। Arid and semi arid of Rajasthan, तो एरिड और सेमी एरिड में भी लोग होते हैं, तो यहाँ पे भी डिस्पर्स सेटलमेंट आपको नहीं मिल जाएंगे। Lower valley of Himalaya, lower valley of Himalaya में भी लोग बहुत रहते हैं। और forest and hill of north east, ये आंसर होगा, क्योंकि फॉरेस्ट और हिल जो नॉर्थ ईस्ट का है यहाँ पे लोग कम रहते हैं, यहाँ पे डिस्पर्स्ड सेटलमेंट या रूरल सेटलमेंट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं। Which one of the following is the educational town, इन चारों में से कौन सा ऐसा है जो एडुकेशनल टाउन है? वाराणसी, अलीगढ़, पिलानी या ऑल ऑफ this, ये चारों में से तो इसका आंसर होगा पिलानी, क्योंकि पिलानी जो है आपका राजस्थान में एक टाउन है जहां पे Birla institute, I think science वो वाला भी है, Birla institute of science and something जो है वो इंस्टीट्यूट है, इस वजह से पिलानी जो आपका आंसर है वो होगा, क्योंकि ये एडुकेशनल टाउन के लिए बहुत फेमस है। ओके, चलिए हमारे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following is a mining town, कौन सा इनमें से माइनिंग टाउन है जहाँ पे माइनिंग होता है? डिगबोई, बेंगलुरु, कटनी या इटारसी, कौन सा है बताइए चलिए। वेरी गुड, डिगबोई, ये तेल के लिए भी बहुत फेमस है और सबसे पुराना, एटीन सिक्सटी सिक्स में यहाँ पे सबसे पहले खोजा गया था, तो ये सबसे पुराना भी है और असम में है डिगबोई, ठीक है, तो डिगबोई आपका माइनिंग टाउन एक हो गया। बेंगलुरु तो आपको पता है कि ये एक तरीके से आ, ये तो माइनिंग होगा ही नहीं, बहुत मॉडर्न टाउन है। कटनी और इटारसी जो है आपका ये ट्रांसपोर्टेशन टाउन है, यहाँ से रूट सब जितने भी ये बहुत ज़्यादा कटते हैं, कटनी नाम से याद रखिएगा, कटते हैं, और इटारसी दोनों ही क्या है आपके ट्रांसपोर्टेशन टाउन है, ठीक है।
Right answer Digboi. Which one of the following is administrative town? इनमें से चारों में से कौन सा है जो एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन है? शिलोंग, विलई, अंबाला या रुड़की? तो कौन सा बताइए? रुड़की तो आपका हो गया, ये एडुकेशनल टाउन हो गया, तो अंबाला भी आपका जो क्या है ये एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन नहीं है। विलई जो हो गया ये तो आपका एक तरीके का इंडस्ट्रियल टाउन हो गया ये, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव में शिलोंग है जो मेघालय की कैपिटल भी है, ठीक है, शिलोंग। तो ये क्या है? Administrative town. तो हमारे आज के लिए ट्वेंटी क्वेश्चन ही था। तो आपको अगर पसंद आया हो तो लाइक बटन जरूर प्रेस करें, करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जैसे कि ये सारे वीडियो मैं आप तक पहुंचा सकूं। तो बोर्ड से पहले जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, मैं आप तक पहुंचा दूंगा, ठीक है। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेहनत करते रहिए और देखते रहिए aapki manzil. जय हिंद, जय भारत।